आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने debit card और credit card H D F C का debit card और credit card में आप कैसे आप लोग international transactions को इनेबल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप internationally अपने कार्ड को यूज़ कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, अगर आप किसी अब्रॉड में कंट्री में जा चुके हैं, वहाँ पे आप कैश विड्रॉ करना चाहते हैं या फिर वहाँ पे आप ऑनलाइन शॉपिंग करना चाहते हैं, तो ऐसा मतलब कोई भी international transaction करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो। तो मैं आपको मेथड दिखाऊंगा। आप अपने H D F C mobile banking app में जाएंगे, यहाँ पे आप लॉगिन करेंगे। मैंने यहाँ पे लॉगिन किया, अ, अभी लॉगिन हो जाएगा। एंड यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो आप यहाँ पे देख रहे हो मेन्यू का जो ऑप्शन है यहाँ पे, इस पे आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको, अ, ये वाला जो ऑप्शन आप देख, देख रहे हो पे वाला, ठीक है, पे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो मैं पे में क्लिक करता हूँ, उसके बाद आपको दिखेगा यहाँ पे Cards का ऑप्शन, ठीक है। मैं Cards पे क्लिक करता हूँ और जितने भी Cards मेरे होंगे credit card debit card वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट करेंगे, ठीक है। अभी मेरे पास यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे पास money back plus Visa credit card है, ये credit card के अंदर आ जाता है, हम देख सकते हो। और debit card मेरे पास एक है, debit card यहाँ पे आप देख सकते हो रुपे debit card मेरे पास है और credit card है मेरे पास मनी बैक प्लस वीज़ा, ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसमें international transaction कैसे इनेबल कर सकते हो वो मैं दिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो पहले मैं आपको दिखाऊंगा debit card का, ठीक है। जो आपका debit card होता है उसमें आप international transactions को कैसे इनेबल कर सकते हो। तो सिंपली मैं यहाँ पे debit card पे टैप करूँगा। टैप करने के बाद यहाँ पे हम शो मोर पे क्लिक करेंगे और शो मोर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कस्टमाइज़ का ऑप्शन, एंड कस्टमाइज़ पे क्लिक करूँगा मैं। एंड then यहाँ पे आप देख सकते आप देख सकते हो कि आप अपने जो कार्ड है ना इसके लिमिट्स आप सेट कर सकते हो domestic as well as international, ठीक है। डोमेस्टिक मतलब इंडिया में जो आप कार्ड को यूज़ करते हैं ना उसको बोलते हैं डोमेस्टिक, और internationally अगर इस्तेमाल करोगे तो इसमें international का ऑप्शन आपको यहाँ पे नीचे मिलेगा, ये वाला आप देख सकते हो, ठीक है। तो डोमेस्टिक भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, international. फिलहाल मैं इसमें आपको international के बारे में बोलने वाला हूँ, तो मैं international पे क्लिक, क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे डिसेबल है, ठीक है। तो मुझे इसको इनेबल करना है, यहाँ से ये इनेबल हो गया और टोटल लिमिट जो है मेरे को इसमें थ्री लैक्स का है, ठीक है। Includes all limits mentioned below including limit cannot exceed total limit. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एटीएम में विड्रॉवल अगर आप चाहते हैं यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने आ, कितना थ्री लैक्स तक मैंने यहाँ पे एटीएम विड्रॉवल सेट करके रखा है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने debit card से कम पैसे मतलब लिमिट कम करना चाहते हो तो फिर आपको इसको स्क्रॉल करना पड़ेगा जितना आप लिमिट रखना चाहोगे। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे नाइनटीन थाउजेंड का लिमिट रखा है, तो मैं खाली अपने debit card से नाइनटीन थाउजेंड ही विड्रॉ कर सकता हूँ, ठीक है।
तो अगर आप लिमिट बढ़ा बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा भी सकते हो यहाँ से। ऑनलाइन में आप कितना ऑनलाइन ट्रांजेक्शन अगर आप मतलब किसी वेबसाइट पे पेमेंट करते हो, किसी आ, किसी भी जगह पे आप पेमेंट कर, कर, करते हो तो अब यहाँ से भी आप वो उसकी लिमिट जो है सेट कर सकते हो ओके? या फिर अगर आप ऑनलाइन बंद रखना चाहते हैं अपने debit card, आप चाहते हैं कि मैं ऑनलाइन इसको यूज़ नहीं करूँ तो यहाँ पे बंद कर सकते हो सिंपली, ठीक है? और यहाँ पे मर्चेंट आउटलेट, जो किसी आप किसी शॉप पे जाते हैं, किसी दुकान पे जाते हैं, स्टोर पे जाते हैं कहीं पे, तो वहाँ पे जो आप स्वाइप करते हो ना पीओएस मशीन में, पॉइंट ऑफ सेल जो मशीन होती है ना, जहाँ पे आप स्वाइप करते हो अपने कार्ड को, तो वो भी यहाँ पे आप बंद और इनेबल रख सकते हो। तो कितना लिमिट रखोगे वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो, ठीक है। और कॉन्टैक्टलेस, कुछ Cards होते हैं कॉन्टैक्टलेस, उनको पिन देने की ज़रूरत नहीं है, वो खाली मशीन को दिखाने पड़ते हैं, तो वो अपने आप ये हो जाता है, क्या बोलते हैं इसको, उसमें आपको उसमें आपको पिन देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। डायरेक्टली आपका पेमेंट हो जाता है, आपको खाली कार्ड दिखाना है मशीन को, ओके। तो यहाँ से भी वो इनेबल कर सकते हो और डिसेबल भी कर सकते हो कॉन्टैक्टलेस पेमेंट्स। तो ये हो गया आपके debit card का, ठीक है। इसी तरीके सेम टू सेम आपको credit card में भी ऑप्शंस मिलेंगे, ओके। तो यहाँ पे आप डोमेस्टिक भी सेट कर सकते हो, डोमेस्टिक में भी आपको सेम ऑप्शंस मिलेंगे, कौन आप डिसेबल रखना चाहते हैं, कौन आप इनेबल रखना चाहते हैं। देखो मैंने यहाँ पे अपना कॉन्टैक्टलेस पेमेंट्स ऑफ रखा है क्योंकि मुझे ये सिक्योर नहीं लगता है, ठीक है। तो इसको मैंने बंद ही रखा है क्योंकि ये विदाउट पिन विदाउट स्वाइप के बगैर ही आपको जो है आपको आप पेमेंट कर सकते हो, खा, खाली आपको कार्ड दिखाना पड़ता है, तो इसलिए मैंने इसको बंद रखा है। मर्चेंट आउटलेट पे कितना लिमिट मैंने रखा है यहाँ पे आप देख सकते हो, तो अपने हिसाब से आप इसको कस्टमाइज कर, कस्टमाइज़ कर सकते हो। अब मैं आपको credit card का दिखाता हूँ, ये तो मैंने आपको debit card का दिखाया। अब मैं बैक करता हूँ, उसके बाद फिर से बैक, यहाँ पे मेरा जो credit card है इसमें मैं टैप करता हूँ और यहाँ पे आप शो मोर पे क्लिक करेंगे इस वाले ऑप्शन पे, तो यहाँ पे मैं शो मोर पे क्लिक करता हूँ and same to same customize पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे भी वैसे ही लिमिट सेट करने हैं कि कौन से ऑप्शंस आप यूज़ करना चाहोगे कौन से नहीं। मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो कि एटीएम में विड्रॉल जो है ना मैंने बंद रखा है, तो मैं अगर अपना credit card एटीएम में लेके जाऊँगा तो वहाँ से पैसे नहीं निकलेंगे जब तक मैं इसको इनेबल ना करूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ऑनलाइन ऑनलाइन का मैंने इनेबल रखा है, आप यहाँ पे देख सकते हो ऑनलाइन का मैंने इनेबल रखा है यहाँ पे। तो ऑनलाइन में आप मैं टेन थाउजेंड रुपीज़ तक मैं स्पेंड कर सकता हूँ। किसी भी दुकान में जाके मैं यहाँ पे शॉपिंग कर सकता हूँ up to twenty three thousand ठीक है? कॉन्टैक्टलेस पेमेंट्स मैंने बंद रखे हैं। तो इस तरीके से आप इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन को इनेबल कर सकते हो अपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड में एच डी एफ सी के क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड में, ठीक है? और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एस बी आई में कैसे आप कर सकते हो ये सारा जो इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन को इनेबल कैसे कर सकते हो। और इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी डाउट है, इंटरनेशनल में आप अगर आप किसी और कंट्री में है और वहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो। व्हाट्सएप नंबर आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो आपको अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, उस बंदे के साथ शेयर कीजिए जो कि इसमें जिस जिसको इसकी ज़रूरत होगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू.